ओम शांति। आज 18 जून 2021 है और आज के बाबा के साकार रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को स्पष्ट करेंगी आदरणीय आशा दीदी। ओम शांति दीदी।
ओम शांति।
बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, बाप आए हैं तुम बच्चों की खिदमत करने, तुम भी बाप समान बन सबकी खिदमत करो।
खिदमत कहते सेवा। तो बाबा कहते मैं तुम्हारी सेवा करने आया हूँ। सेवा क्या करते बाबा? हम कैसे मैले कुचैले गंदे हो गए थे, उनको बाबा साफ करता है, आत्माओं का शुद्धिकरण करता है, मन और बुद्धि को जो मर चुकी होती है उसको विकसित करता है। तो बाबा कहते जैसे मैं तुम्हारी सेवा करता हूँ, तुम फिर औरों की भी सेवा करो। मैं तुम्हारी खिदमत करता हूँ, तुम औरों की खिदमत करो।
प्रश्न है, ब्रह्मा बाप का कौन सा एक विचार चलता जिस पर शिव बाबा कहते वेट एंड सी, फिक्र मत करो। बाबा का विचार चलता समय बड़ा नाजुक होता जाएगा, बच्चों को अविनाशी ज्ञान रतन लेने बाप के पास आना ही है। इतने ढेर बच्चे कहाँ आकर रहेंगे, कितने मकान बनाने पड़ेंगे। शिव बाबा कहते वेट एंड सी, कल्प पहले जैसे आकर रहे थे वैसे ही रहेंगे, तुम फिक्र मत करो, तुम सिर्फ पढ़ते रहो, मन मना भव, तुम्हें कर्मातीत बनने का पुरुषार्थ करना है।
ये बाबा ने बताया कि और सब बातों को छोड़ करके जो आपका मेन लक्ष्य है, कर्मातीत बनना है, उसके ऊपर अटेंशन दो। कर्मातीत अर्थात कर्म करते हुए कर्म के बंधन से पार, परे, कर्मातीत। कर्म भी कर रहे हैं और कर्म के बंधन से, ऐसे कर्म होते हैं जिसका सुकर्म विकर्म कुछ तो बनता है, लेकिन ये कर्म जो शिव बाबा की याद में रह कर के किया जाता है, ये न्यूट्रल कर्म होता है। तो वो बाबा कहते हैं वो स्टेज प्राप्त कर, आपके कर्म अकर्म होने चाहिए।
बच्चों को कहते हैं, बाबा ने कहा, बाप भी कहते हैं बच्चे ओम शांति और क्या कहेंगे, बच्चों को कहते हैं बच्चे ओम शांति तत्वम। कहा जाता है जैसे काग वैसे बच्चे। तुम बच्चे भी जानते हो जैसे बाबा वैसे हम।
नेचुरल जैसे जैसे माता पिता वैसे ही बच्चे होंगे।
बाप बाप कहते हैं मैं ज्ञान का सागर हूँ, तो तुम बच्चे भी समझेंगे हम मास्टर ज्ञान सागर गोया नदियां ठहरे।
हम्म।
फिर बाबा ने कहा कि
ये नशा है, ये जो बाबा कहते हैं ना मैं ज्ञान का सागर तो तुम ज्ञान नदियाँ हो, इसका नशा हम आत्माओं को रहना चाहिए कि हम कितने ऊंचे पिता के बच्चे हैं, उस ऊंचे पिता के बच्चे हम लोग कैसे हों।
फिर बाबा ने बताया कुछ नदियां होती हैं, बड़े तालाब होते हैं, सरोवर होते हैं। फिर बाबा कहते हैं कि स-, अ, कई बच्चे भी इन बातों को समझते नहीं हैं क्योंकि पढ़ी लिखी तो बच्चियां हैं नहीं। बाबा ने एक बार पूछा था चीनी किससे बनती है <laughs> और गुड़ किससे बनता है, तो बोला लाल गन्ने से गुड़ बनता है, सफ़ेद गन्ने से चीनी बनती है।
बाबा रमणीक थे ना, तो कभी कभी भोली भाली बच्चियां थीं, तो बाबा पूछता था कभी कभी ऐसे, अच्छा बच्ची गुड़ किससे बनता है वो के, तो बच्चे जवाब देते हैं, तो बाबा वो बात बता रहे।
बाबा ने कहा कि तुम बच्चों को उठते बैठते चलते फिरते यही ख्याल रखना है कि हम इस पतित दुनिया को पावन बनाते हैं।
हम्म।
गीत में भी कहते हैं बाबा हम आपसे विश्व की बादशाही का वर्षा लेते हैं, ये हमसे कोई छीन नहीं सकेगा। 21 जन्म ये राजाई कायम रहेगी। फिर बाबा ने कहा,
बाबा हमको ऐसी बादशाही ऐसा वर्षा देते हैं जो हमसे कोई ले नहीं सकता। लेने की तो बात छोड़ो, हम इतने शक्तिशाली होते हैं जो हमारी राजधानी पर कोई नज़र भी नहीं डालता।
बाबा ने कहा कि विनाश स्थापना के बाद ही हुआ है, इससे सीधे कि पुरानी दुनिया में आते हैं।
ये जो बात बाबा कह रहे हैं समझने वाली है। विनाश स्थापना के बाद होता है, यानी पूरा विनाश हो जाए और फिर बाबा चालू करे, ऐसे नहीं होता है। बाबा आकर के स्थापना का कार्य पहले करता है, फिर जो है विनाश पूरा होता है।
बाप कहते हैं बच्चे मन मना भव, ये बच्चों को घड़ी घड़ी सावधानी मिलती है। बाप को और वर्षे को याद करो, ये भूलो मत।
हम्म।
और पॉइंट्स भूल जाती हैं, ये तो मुख्य है ना।
हम्म, बाप और वर्षे को याद करो। बाबा कहते यही तो तुम्हारी जीवन है अभी, यही तो तुमको एक काम दिया हुआ है।
सतो प्रधान बनो तभी तुम चल सकेंगे पवित्र दुनिया में। निराकारी दुनिया भी पवित्र है, साकारी दुनिया भी पवित्र है। फिर बाबा ने कहा कि ये साकारी सृष्टि कितनी बड़ी है, सतयुग में कितनी छोटी सृष्टि होती है, वहाँ है ही एक धर्म। बाकी मनुष्य जो कहते हैं कि वहाँ भी दैत्य आदि थे, ये सब है झूठ। फिर बाबा ने कहा कि ये है बेहद का बाप, देखते हैं हमारे बच्चे बहुत दुखी हैं तो ज़रूर तरस पड़ेगा ना, वो है ही रहम दिल बाप। अभी तो सारी दुनिया में अशांति है, एक बाप के सिवाय और कोई शांति दे न सके।
ये बाबा कहते हैं बेहद का बाप हूँ, बेहद का बाप हूँ तो सारी सृष्टि का पिता हूँ। सारी सृष्टि में तुम बच्चे ज्ञान योग सीख करके वर्षे के लायक बनते हो, परंतु उसके साथ साथ सारे विश्व का भी परिवर्तन होता है, जिससे प्रकृति भी होती है, सब कुछ होता है, वो भी परिवर्तन होता है। और और साथ साथ जो आत्माएँ अपने को स्वर्ग के लायक बनाती हूँ तो स्वर्ग में चली जाती, बाकी सब कहाँ जाएंगे, उनका भी तो बाबा कल्याण करते हैं ना, तो वो सब चली जाएंगी निराकारी दुनिया में, जिसके लिए बाबा ने कहा वो है पावन सतो प्रधान दुनिया।
पतित दुनिया में पावन आत्मा कोई हो न सके। अभी सैपलिंग लगता है, धीरे धीरे वृद्धि होती जाएगी। ये ये तो छोटे छोटे मठ पंथ आदि टाल टालियां हैं, उनमें कोई मेहनत थोड़ी लगती है। अनेक प्रकार के मंत्र देते हैं, किस्म किस्म के मंत्र देते हैं। ये भी वशीकरण मंत्र है जिससे तुम पांच विकारों पर जीत पाते हो।
बाबा कहते मंत्र देते हैं लोग, भिन्न भिन्न प्रकार की विघ्न आते हैं, बातें आती हैं, उनसे छूटने के लिए। नहीं, बाबा हमको कौन सा मंत्र देते हैं? इसको कहते हैं वशीकरण मंत्र। वशीकरण का अर्थ क्या है? वशीकरण अर्थात जिसका मन वश में हो, कंट्रोल में हो, जिसकी पुरानी वृत्तियां वश में हों, जिसके पांच विकार वश में हों, उसके लिए वशीकरण मंत्र है मन मना भव। बाबा को याद करो तो ये सारी चीज़ें जो है वो आपकी खत्म हो जाएंगी।
प्रजापिता ब्रह्मा के बच्चे तो ज़रूर ब्रह्मा के साथ ही होंगे, ब्राह्मण कुल भी ज़रूर चाहिए। इसको कहा जाता है सर्वोत्तम, ऊंचे ते ऊंचा ब्राह्मण कुल।
अभी तुम ब्राह्मण हो, फिर उथल खाएँगे, बाजोली खेलेंगे ना। शूद्र से ब्राह्मण बने हो, फिर देवता, क्षत्रिय। तो अब बाप समझाते हैं, मीठे मीठे बच्चों, बहुत थोड़ी बात है, बाप की याद में रहो। ये भी तो बुद्धि में है, बाबा हमको चौरासी जन्मों का राज बता रहे हैं। बाबा ने कहा कि सतयुग से लेकर कलयुग अंत तक आती रहती है आत्माएँ ऊपर से पाठ बजाने, हर एक अपना अपना पाठ बजाते हैं।
आत्मा
इन बातों को मनुष्य मात्र नहीं जा, जानते।
ये पूछते हैं ना कि इतनी सब आत्माएँ कहाँ हैं, ये पॉपुलेशन कैसे बढ़ रही है, आत्मा पुनर्जन्म लेती है नहीं लेती है, लेती है तो कहाँ जाती है। तो बाबा ये सब राज जो है स्पष्ट करते हैं कि सब आत्माएँ सृष्टि नाटक जब एंड होता है तो सब परम धाम चली जाती हैं, फिर जिसका जैसा पार्ट होता है उस अनुसार आती रहती हैं।
बाबा ने कहा मैं तो हूँ ही निराकार, जैसे और मनुष्य जन्म लेते हैं वैसे मेरा जन्म थोड़ी है, मेरा तो दिव्य अलौकिक जन्म है। मैं इनमें प्रवेश करता हूँ फिर चला जाता हूँ। बैल पर सारा दिन सवारी थोड़ी होती है। मुझे जिस समय बच्चे याद करते हैं मैं हाजिर हूँ।
बाबा कहते हैं मेरा रथ है, रथ पर तो हर समय कोई सवार नहीं होता है। जिस समय मेरा को पार्ट बजाना है, मुरली चलानी है तो मैं आता हूँ, बच्चे याद करते तो मैं आता हूँ।
बाप आकर बच्चों से मिलेंगे, गुड मॉर्निंग करते हैं, जैसे मनुष्य एक दो में मिलते हैं, राम राम वो नमस्ते कहते हैं। ये तो रूहानी बेहद का बाप समझाते हैं, मैं तुम सब बच्चों का बाप हूँ, तो शिव बाबा की संतान तुम सब आत्माएँ भाई भाई हो। ये खुशी का पारा चढ़ना चाहिए।
यानी वो पिता हैं और हम उनकी संतान हैं, और उसके साथ साथ आपस में भाई बहन हैं, भाई भाई हैं आत्मा के नाते से। बाबा कहते इस बात की खुशी चढ़नी चाहिए।
बाप को और वर्से को याद करना है, और कोई तकलीफ बाबा नहीं देते हैं। रहना भी है गृहस्थ व्यवहार में, यहाँ आकर थोड़े रहना है। सब यहाँ भागकर आए तो इतने सबको बाबा कहाँ रख सकते हैं? इतने सब ढेर बच्चे एक ही बार कैसे इकट्ठे हो सकते हैं?
ये बाबा कहते हैं कि नए नए मकान आदि बनाने की, जो बाबा ने कहा ना वेट एंड सी शुरू में
तो बाबा ने आज मुरली में कहा ये सब आसपास वाले मकान लेने पड़ेंगे।
लेते थे बाबा। जब हम लोग जाते थे तो पार्टी जब ज़्यादा बड़ी हो गई तो मधुबन में तो जगह नहीं थी, तो फिर दूसरा मकान लिया, जो अभी भी है वो मकान। मकान लिया, उस मकान में हम लोग रहे थे, वहाँ गर्म पानी पतीलों में करते थे और बाबा रात को चक्कर लगाने आए थे लेकर के कंबल। बाबा चलते थे, बाबा के पीछे पीछे जो बच्चा ठिठुर रहा होता था बाबा उसके ऊपर वो कंगल कंबल डाल देते थे।
ब्रह्मा बाबा। बाबा कहते हैं तुम फिक्र क्यों करते हो, वेट एंड सी, तुम पढ़ते रहो, मन मना भव। तो ये हमारे लिए भी एक शिक्षा है कि हम पढ़ते रहें और
चिंता क्यों करते हो, जो बात जब जैसे होनी है वो हो जाएगी।
तुम बच्चों को ये ख्याल में रखना है कि अभी हमको कर्मातीत अवस्था में जाना है, सतो प्रधान बनना है, याद से ही पावन बनेंगे।
हम्म
बाबा बात तो बहुत सहज बताते हैं,
हम्म।
अति सहज है, सिर्फ बाबा को याद करना है।
बाबा कहता अति सहज और बच्चों को यही चीज़ मुश्किल लगती है, बाबा भूल जाता है।
आगे चल बहुत चिल्लाएंगे, बहुत याद करेंगे। तुम बच्चे तो अब जानते हो कि बाबा आया हुआ है, विनाश तो होना ही है, नेचुरल कैलामिटीज आनी है, सब आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, कितना खर्चा कर बॉम्ब्स बनाते हैं, बहुत पैसा जाता है, डरते भी हैं मौत से, फिर भी बॉम्ब्स बनाना बंद नहीं करते। तो बॉम्ब्स की लड़ाई चलेगी। अभी बनाते ही ऐसे हैं जो बम गिरे और मनुष्य मर जाए। फिर बाबा ने कहा,
ये बाबा ने जब साक्षात्कार कराया था ब्रह्मा बाबा को आदि में, तो उसमें बताया था एटॉमिक वॉर, सिविल वॉर और नेचुरल कैलामिटीज। तो एटॉमिक वॉर बाबा कहते हैं ये होना ही है, न्यूक्लियर वेपन्स यूज किए जाएंगे।
गीता है तुम भारतवासियों का देवी देवता धर्म का शास्त्र। ब्राह्मणों का काम है कथा सुनाना। तुम कह सकते हो हम ब्रह्मा कुमार कुमारियां हैं, ब्रह्मा के बच्चे, हमको डाडे का वर्षा मिल रहा है। तो यहाँ डाडे अर्थात शिव बाबा, डाडे अर्थात ग्रैंडफादर और दादा मतलब बड़ा भाई।
शिव बाबा।
फिर आज बाबा ने हमें वरदान दिया है, हर शिक्षा को स्वरूप में लाकर सबूत देने वाले सपूत व साक्षात्कार मूर्त भव। जो बच्चे शिक्षाओं को सिर्फ शिक्षा की रीति से बुद्धि में ही रखते हैं, लेकिन उन्हें स्वरूप में लाते हैं, लेकिन उन्हें स्वरूप में लाते हैं, वो ज्ञान स्वरूप, प्रेम स्वरूप, आनंद स्वरूप स्थिति में स्थित रहते हैं। जो हर पॉइंट को स्वरूप में लाएंगे वही पॉइंट रूप में स्थित हो सकेंगे। पॉइंट का मनन अथवा वर्णन करना सहज है, लेकिन स्वरूप बन अन्य आत्माओं को भी स्वरूप का अनुभव कराना, यही है सबूत देना, अर्थात सपूत व साक्षात्कार मूर्त बनना। स्लोगन है, एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाओ तो मन बुद्धि का भटकना बंद हो जाएगा।
एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाओ, कैसे बढ़ाएं?
कैसे बढ़ाएं?
व्यर्थ को कंट्रोल करें और अपने कार्य को समेटें तो एकाग्रता होगी।
तो ये थे बाबा के आज के महावाक्यों का स्पष्टीकरण। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप एसएमएस करें या व्हाट्सएप करें eight eight two six five double nine three zero nine पर, और हम आपके प्रश्नों का उत्तर प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में देने का प्रयास अवश्य करेंगे। ओम शांति।